हेलो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी है जिसे आप 2in1 कह सकते हैं। आपका जब मन करे तब आप इसे फ्राई करके खा सकते हो और वरना सब्जी बना के आप इंजॉय कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, हम लौकी की सब्जी बनाने जा रहे हैं और स्नैक्स के रूप में भी बनाएंगे। बहुत टेस्टी और हेल्दी है। मैंने लाल मिर्च लिया है, हींग है, नमक है और जीरा पाउडर है और धनिया पाउडर है। लौकी को छील के उसे ग्रेट कर लीजिएगा और पानी निकालने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालिए और हरी धनिया डालिए। ऊपर से 2-3 चम्मच आप रिफाइंड ऑयल डाल दीजिए। फ्रेंड्स, इसके बाद हमारा जाएगा बेसन। बेसन आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से डालिएगा, इतना कि जितना आप लौकी के को कद्दू करके लिए रहेंगे ना, जितना वो रहेगा उतना ही आपका बेसन रहेगा। और इसमें पानी की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती है। और इसी तरह से आप अच्छे से बना लीजिएगा। इसे एक तरफ हम रखेंगे, फिर वापस गैस पे कढ़ाई रखते हैं। उसमें मैंने तेल डाला है और उसमें प्याज एक बारीक काट के डाल दिया है, उसे थोड़ा गोल्डन फ्राई करेंगे। फिर उसमें अदरक लहसुन मिर्ची का पेस्ट डालेंगे और इसे चलाते हुए अच्छे से भूनेंगे। फिर मैंने उसमें कश्मीरी लाल मिर्च और हल्दी, धनिया पाउडर और गरम मसाला, फ्रेंड्स इतनी ही चीज़ों से बनाया है। बहुत ही टेस्टी बनी थी और बहुत ही हेल्दी है। आप सोच रहे होंगे कि इसे स्नैक्स के रूप में हम कैसे यूज़ करेंगे। पहले हम ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इसे इसी तरह से चलाते हुए जब तक तेल अलग नहीं हो जाता है तब तक हम इसे अच्छे से पकाएंगे। फिर उसमें आप एक टमाटर काट के डाल दीजिएगा। कम टमाटर डालने के बाद नमक स्वाद अनुसार आप डालिएगा और इसे अच्छे से पकने के लिए। फिर मैंने एक पैन में 2 चम्मच तेल डाला है। तो फिर जो बैटर हमने बना के रखा था ना, उस बैटर को इसमें डाल देंगे। लो मीडियम फ्लेम पे इसे हल्के से पकाएंगे। जब ये ऊपर थोड़ा सा स्थिर हो जाए तो उसके ऊपर से 3-4 चम्मच आप रिफाइंड ऑयल डाल दीजिए। फिर इसे ढक के पकाइएगा और एकदम लो फ्लेम पे होना चाहिए फ्रेंड्स। जब तक आपका टमाटर गलेगा और आप ग्रेवी तैयार करोगे तब तक आपका वो बैटर भी तैयार हो जाएगा जो हमने पैन में ढक के रखा हुआ है। तो आप देखिए मेरा टमाटर बिल्कुल गल के हो गया है। मैंने पानी डाल दिया है। आप जितनी क्वांटिटी हो उतना ही पानी डालें फ्रेंड्स, और बहुत ही हेल्दी है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक बार इसे पलट भी लिया है और इसे अच्छे से पक गया है या नहीं ये हम देखिए टूथपिक से चेक करेंगे। बिल्कुल क्लीन निकल रही है। तो बहुत जल्दी 2 से 3 मिनट में ये बन के तैयार हो जाता है फ्रेंड्स। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगती है, चैनल अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक शेयर कीजिए। बहुत ही टेस्टी है। आपको जब भी हल्की फुल्की भूख लगे बच्चों को, ये बहुत ही चटपटा है फ्रेंड्स। आप इसे सर्व कीजिए चाय के साथ या कोई मेहमान आ जाता है ना तो फटाफट बना के उसे सर्व कीजिए। बिल्कुल कोई नहीं समझ पाएगा कि ये लौकी का बना है। और जो लौकी नहीं खाते हैं ना वो उसको खाने के बाद ना खाना ही शुरू कर देंगे, उनका फेवरेट हो जाने वाला है ये।
तो फ्रेंड्स, ये तो चाय के साथ बहुत ही टेस्टी लगा, मेरे घर में सबको बहुत पसंद आया और कोई समझ ही नहीं पाया कि मैंने लौकी से इसे बनाया है। तो आप भी एक बार बनाइए और ट्राई कीजिए। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही ईज़िली ये निकल भी जाता है और बिल्कुल दिक्कत नहीं होती है, टूटने का तो बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है। देखिए कितना अच्छा सा पक के तैयार हो गया है। मैं काट रही थी तो भी मेरा चाकू एकदम क्लीन था। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से आप जिस भी चाहे शेप में इसे काट सकते हैं। फिर जब ग्रेवी पक जाए तो इसे डालिए और दो से तीन मिनट इसे थोड़ा सा उबाल आने दीजिए, दो तीन मिनट का। तो फ्रेंड्स, मेरी ग्रेवी तो तैयार थी तो मैंने इसे काट के उसमें डाल दिया है। इसी तरह से आपको जितनी ज़रूरत हो आप डालिए। आप बिना रोटी चावल के भी खा सकते हो और रोटी चावल से भी खा सकते हो। बहुत ही मज़ा आया था इसे खा के फ्रेंड्स। तो इसी तरह से आप भी इंजॉय कीजिए और इसे एक बार ट्राई करिए और कमेंट में बताइएगा फ्रेंड्स कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है। आप लोग कमेंट नहीं करते हैं तो इसलिए पता नहीं चल पाता कि आपको कोई रेसिपी पसंद आई है या नहीं आई है। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से इसे बनाते रहिए और इन्जॉय कीजिए। इंजॉय कीजिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, बाय।